Chandra Grahan लगने वाला है। ऐसे में कई सारी मान्यताएं हैं जिन पर आपको ध्यान देना चाहिए। मान्यताओं के मुताबिक हर बार शरद पूर्णिमा पर खीर रखी जाती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। अमृत वर्षा के लिए रात को खीर रखे जाने की परंपरा और मान्यता भी है, लेकिन इस बार खीर नहीं रखी जा सकेगी। ज्योतिषाचार्यों के मुताबिक ऐसा इस रात खंडग्रास चंद्र ग्रहण के कारण संभव नहीं हो पाएगा। sutak kaal 9 घंटे पूर्व 28 अक्टूबर की शाम से ही शुरू हो जाएगा, इसलिए पूर्णिमा से संबंधित धार्मिक अनुष्ठान इस दिन शाम चार बजकर पांच मिनट से पहले ही संपन्न करने होंगे। आपको बता दें, अश्विन शुक्ल पूर्णिमा 28 अक्टूबर को लगने जा रहा खंडग्रास चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। खंडग्रास चंद्र ग्रहण भारत के अलावा अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, पश्चिमी एवं दक्षिणी प्रशांत महासागर, अफ्रीका, यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी उत्तरी भाग में दिखेगा। शरद पूर्णिमा पर चंद्रमा 16 कलाओं से युक्त होता है और इस रात चांद की किरणें अमृत वर्षा करती हैं। शरद पूर्णिमा पर चंद्रमा से निकलने वाली किरणें अमृत समान मानी गई हैं। यही वजह है कि इस दिन चंद्रमा की रोशनी में खीर रखी जाती है। यही परंपरा और मान्यता भी है ताकि इसमें चंद्रमा की किरणें पड़ें और अमृत का प्रभाव हो सके। रात को होने वाली इसी अमृत वर्षा में खीर रखने की मान्यता है, लेकिन इस बार चंद्र ग्रहण के कारण ये संभव नहीं हो पाएगा। 9 साल पहले भी चंद्र ग्रहण के कारण ऐसी ही स्थिति बनी थी। शरद पूर्णिमा 28 अक्टूबर की प्रातः तीन बजकर सैंतालीस मिनट से लगेगी, जो 28 से 29 अक्टूबर की भोर दो बजकर एक मिनट तक रहेगी। इस दौरान शाम चार बजकर पांच मिनट तक पूजा अर्चना कर लें। भारतीय समय अनुसार ग्रहण का स्पर्श रात्रि में एक बजकर पांच मिनट और मोक्ष रात्रि दो बजकर चौबीस मिनट होगा। हिंदू धर्म में ग्रहण को बहुत अशुभ माना गया है। 28 अक्टूबर 2023 को शरद पूर्णिमा पर फिर चंद्र ग्रहण लगने वाला है। ये साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा जो खंडग्रास रूप में भारत में दिखेगा। शास्त्रों के मुताबिक जहां चंद्र ग्रहण दार्शनिक होता है, वहां sutak kaal भी मान्य होता है। sutak kaal से ग्रहण खत्म होने तक सभी धार्मिक कार्य, सामाजिक कार्य करने की मनाही होती है। चंद्र ग्रहण के दौरान खासकर गर्भवती स्त्रियों को नियमों का पालन करना चाहिए, क्योंकि इससे बच्चे की सेहत पर असर पड़ सकता है। विज्ञान के मुताबिक जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्र एक सीधी लाइन में आ जाते हैं और चंद्र पर पृथ्वी की छाया पड़ने लगती है तो चंद्र ग्रहण होता है। आमतौर पर चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन ही लगता है। वहीं धार्मिक मान्यता के मुताबिक जब राहु चंद्र को ग्रसता है तो ग्रहण लगता है। चंद्र ग्रहण तीन तरह के होते हैं, पूर्ण चंद्र ग्रहण, आंशिक और उपछाया। खंडग्रास चंद्र ग्रहण को आंशिक चंद्र ग्रहण भी कहा जाता है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।